नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे Servo Motor और Stepper Motor के बीच में क्या डिफरेंस होता है। हमने कुछ फैक्टर को कंसीडर किया है जिसके आधार पर देखेंगे कि कैसे Stepper Motor Servo Motor से अलग होती है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें पावर सप्लाई की, जो Servo Motor होती है इसको हम एसी और डीसी दोनों पर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि जो Servo Motor होती है इसको हम कंट्रोल motor के नाम से भी जानते हैं और यह बेसिकली दो टाइप की होती है, dcservomotor और acservomotor। अगर बात करें Stepper Motor की, Stepper Motor को हम सिर्फ डीसी पर ही इसको ऑपरेट कर सकते हैं, डीसी पावर सोर्स ही इसके लिए हमें चाहिए। उसके बाद है नॉइस। अगर हम बात करें Servo Motor के केस में तो इसमें बहुत ही कम जो नॉइस है वो इसमें प्रोड्यूस होता है, वाइब्रेशन इसमें नहीं होती। अगर हम बात करें Stepper Motor के केस में तो यहाँ पर थोड़ा बहुत जो सिग्निफिकेंट नॉइस इसमें प्रोड्यूस होता है। उसके बाद है कंट्रोल मेथड। जो Servo Motor होती हैं इसमें हम क्लोज्ड लूप का इस्तेमाल करते हैं और इसमें हम एनकोडर का भी इस्तेमाल इसमें किया जाता है। और जो Stepper Motor होती है इसमें हम ओपन लूप में इसको इस्तेमाल करते हैं, एक प्रकार से ओपन लूप एप्लीकेशन होती है और इसमें किसी प्रकार के एनकोडर का इस्तेमाल नहीं किया जाता। रोटर पोल, अगर हम Servo Motor की बात करते हैं तो इसमें जो हमारा जो रोटर पोल होते हैं वो बहुत ही कम रहते हैं, तकरीबन 10 या 20 के आसपास रहते हैं। लेकिन Stepper Motor के केस में जो रोटर पोल होते हैं वो 200 से 400 के बीच हो सकते हैं। रोटेशनल स्पीड की अगर बात करें, Servo Motor के केस में जो रोटेशनल स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा रहती है, फास्ट रहती है, तकरीबन 3000 से 6000 आरपीएम के बीच। लेकिन Stepper Motor के केस में जो रोटेशनल स्पीड रहती है वो बहुत कम रहती है, 1000 से 2000 आरपीएम के बीच में। फ्रेम साइज़ की अगर बात करते हैं, जो Servo Motor होती है ये हमें वाइड वैरायटी में इसके फ्रेम साइज़ में ये अवेलेबल रहती है, लेकिन Stepper Motor के लिए जो फ्रेम साइज़ हैं वो लिमिटेड होते हैं। Motor लाइफ की अगर बात करते हैं तो Servo Motor में हम जो ब्रशेज़ होते हैं जो हम dcservomotor में इस्तेमाल करते हैं उसको तकरीबन 2000 घंटे के ऑपरेशन के बाद उनको रिप्लेस करना पड़ता है और जो हम एनकोडर का यूज़ करते हैं उनको भी हमें रिप्लेस करने की आवश्यकता होती है। तो इसलिए Servo Motor के केस में जो लाइफ है वो कम रहती है। और जो Stepper Motor होते हैं इसमें जो वियरिंग पार्ट होते हैं वो सिर्फ बेयरिंग होते हैं, तो इसलिए Stepper Motor की जो लाइफ है वो ज़्यादा होती है। और दूसरी बात, Servo Motor के केस में जो motor होती है वो मैकेनिकली कॉम्प्लेक्स होती है और Stepper Motor के केस में सिंपल होती है। प्राइस की अगर बात करते हैं तो प्राइस Servo Motor का प्राइस ज़्यादा होता है, एक एक्सपेंसिव motor होती है। जो Stepper Motor होती है ये इनएक्सपेंसिव होती है, सस्ती होती है।
परफॉर्मेंस की अगर बात करें, दो चीज़ों में हमें ध्यान में रखना है, कांस्टेंट लोड के केस में और फ्लक्चुएटिंग लोड, जो लोड वेरिएशन होता है। जब कांस्टेंट लोड के रिस्पेक्ट में परफॉर्मेंस देखते हैं Servo Motor की तो वो बहुत ही अच्छी होती है Stepper Motor के मुकाबले। मतलब कि कांस्टेंट लोड के केस में Stepper Motor की जो परफॉर्मेंस है वो Servo Motor से कम होती है। जब बात आती है फ्लक्चुएटिंग लोड या लोड वेरिएशन की, तो उस केस में काफ़ी पुअर परफॉर्मेंस होती है Servo Motor की और एक एवरेज परफॉर्मेंस Stepper Motor के द्वारा प्रोवाइड की जाती है। उसके बाद power to weight size ratio जो रहता है Servo Motor के केस में काफ़ी एक्सीलेंट रहता है और Stepper Motor के केस में स्मॉल रहता है। एफिशिएंसी की अगर बात करते हैं, Servo Motor ज़्यादा एफिशिएंट हैं, हाईली एफिशिएंट हैं, जो Stepper Motor हैं ये कम एफिशिएंट हैं। हाई टॉर्क की अगर बात करें, हाई टॉर्क हमें Servo Motor के केस में हाई स्पीड पर मिलता है, जबकि Stepper Motor के केस में हाई टॉर्क हमें लो स्पीड पर मिलता है। Hunting during stop position, hunting during stop position, तो ये जो हमें जो हंटिंग होती है Servo Motor के केस में स्टॉप पोजीशन में हमें मिलती है, लेकिन Stepper Motor के केस में ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं होता। रिलायबिलिटी, Servo Motor कम रिलायबल होती हैं और जो Stepper Motor हैं ये ज़्यादा रिलायबल होती हैं, क्योंकि इसमें हम एनकोडर का इस्तेमाल नहीं करते ये, और ये एनकोडर के फेल होने की कोई इसमें गुंजाइश नहीं रहती। उसके बाद हीट जनरेशन की अगर बात करें, Servo Motor के केस में कम हीट जनरेट होती है, जबकि Stepper Motor के केस में ज़्यादा हीट जनरेट होती है। तो एक प्रकार से Servo Motor highly accuracy, accuracy पर काम करती हैं और जो Stepper Motor हैं ये कम एक्यूरेसी पे काम करती हैं। उसके बाद बात आती है एप्लीकेशन की कि किस motor को कहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। Servo Motor को अगर हम बात करें, रोबोटिक आर्म, रोबोटिक लेग्स में इसका इस्तेमाल किया जाता है, पैकेजिंग मशीन में, रडार सिस्टम, प्रोसेस कंट्रोलर में, कंप्यूटर रोबोटिक्स में, मशीन टूल में, ट्रैकिंग और गाइडिंग सिस्टम में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इसके अलावा और भी बहुत सारी एप्लीकेशन है, जैसे जो मेडिकल जो डिवाइसेस होते हैं उसमें भी Servo Motor का इस्तेमाल किया जाता है। इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन में, जो डिफेंस इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा यूज है, स्पेशल पर्पज मशीन में, सेमीकंडक्टर इक्विपमेंट में, तो ये इसकी एप्लीकेशन रहती है Servo Motor की। अगर Stepper Motor की बात करते हैं तो इसको भी हम मेडिकल बायोटेक इंडस्ट्री में इसका यूज़ करते हैं, सिक्योरिटी और डिफेंस में भी इसका यूज है, सेमीकंडक्टर इक्विपमेंट्स में, थ्री डी प्रिंटर में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया Servo Motor और Stepper Motor में दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है, कैसे ये एक दूसरे से अलग हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।